हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आवर यूट्यूब चैनल एस्टेटी आवर लाइफ तो आज एक नया बुक आया है जो कि इडूटेरिया का है और इडूटेरिया का आप लोगा काफे डिमांड रहता है जो कि वॉलूम वन है भीहर दरोगा प्रैक्टिसेट है और इसमें 2023 में जो दरोगा का प्रीलियम से होगा उसमें महत्पुर्ण टॉपिक्स दिये गया है जो आपका टॉपिक्स जो अगर आप एक्जाम की तयारी कर रहे है तो यह सारे टॉपिक को आपको पढ़ना है जो कि मैं एक बार आपको इस टॉपिक से रिवरू करवा देती हूँ इस्ट्री में देख सकते हैं यहाँ पे उसके बाद आप इस्ट्री के अलाबा देखेंगे भुगोल का टॉपिक दिया हुआ है जिसमें कि भारत का भुगोल और विश्व का भुगोल आपको परना होगा अर्थ सास्थ, राज विवस्था हो गया, पर्यावरन हो गया, बि होगा कि प्रिप्रेशन में तो टोटल ंर Wid weiter अग्यान बिंदू वाला पेट कोर्सेज्बा प्राक्टीश से चल्घ करेंगे अज मंडे है तो ह मांडे है तो divisenda ॆ करने वाल है तो चली स्टार्ट करते हैं और इसका सेट अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो कॉमेंट कीजेगा फिर रेगुलर रखेंगे अगर आप लोगों का डिमांड रहा तो चलिए देखते हैं पहले प्रश्न की ओर पहला प्रश्न आपका कि सिंदुगाटी सबिता के बारे में इन मेंशे कौन सा कथन शत्य है तो सिंदुगा को बड़े पैमाने पर पालते थे यहां के लोग केबल चावल की खेती करते थे तो इसमें जो सही हो जाएगा वो केबल एक सही हो जाएगा सिंदुगाटी सबिता के लोग कपास के उत्पादन करने वाले पहले वेगती थे ओप्सन नमबर वन जो है बिलकुल करेक्ट है चावल आदी सब का क्या करते थे खेती करते थे सिंदुगाटी के जो लोग थे उनके द्वारा मुखरूप से भेर बकरी भैंस सुवर जैसे जानबरों का जो है वो पालन करते थे और सिंदुगाटी शबिता एक नगरिये शबिता थे ठीक है चलिए अगला देखते हैं जै जैन धर्म के त्री रत्न में जो सामिल है सबसे पहले देखेंगे शही विश्वास सही ज्यान सही आच्रन ओप्सन नमबर शी जैन धर्म के त्री रत्न में आपने परहा होगा शम्यक दर्शन शम्यक ज्यान और शम्यक आच्रन ये तीन चीज था इसका मतलब होता है शम्यक दर्षन, सम्याक ज्ञान, सम्याक आच्रन, ये जो है आपका जयन धर्म के त्रिरत्न में सामिल है चलिए नेक्स प्रेस्ण है कि चोल अवि लेकों की अनुसार जयन संस्थानों को दान में दी जाने वाली भूमी को क्या कहा जाता था तो चौल लविलेकों के अनुसार जैन संस्थानों को दान में दी जाने वाली भुमी को कहा जाता था पल्ची च्छांधम क्या कहा जाता था पल्ची छांदम कहा जाता था जो लवलेक के अनुसार जैन सभाओं को दान में दी जाने वाली भूमी को पल्ची छांदम यानि कीफी पली चंद भी कहीं कहीं देखने को मिलता है कहा जाता है और ये गैर ब्रहामनों को दी जाने वाली भूमी को गैर ब्रहामनों को दी जाने वाली भूमी को क्या कहते थे बेलन वाकई कहते थे स्कूल विद्याले की विवस्था के लिए दान में दी गई भूमी को शाला भोक कहते थे ठीक है तो विशाक दत द्वारा लिखी गई पुस्तक मुद्रा राक्षश्चो है वो संस्क्रीद भासा में है और यहां एक नाटक है जिसकी रचना चौथी शदी में उत्रांथ एवं पांचमी शदी के पुरवार्थ में की गई थी इसे हिंडी में अनवाद करने का स्रेज हो जाता है वो भी यहां रखिएगा भार तेंदू हर इस चंदर को प्राप्त है और इस गरंथ से चंदरगुप्त मौर के विशय में 20 जानकारी हमें मिलती है और इस नाटक में चंदरगुप्त मौर को व्रिसल और कूलहिन कहा गया है विर्सल और कूल हिन निमने लिखित में से किस सासक के सासन काल में भारत का पहला मुद्रा रुप्या मुद्रित हुआ था तो सेरसा सूरी के काल में सेरसा सूरी के सासन काल में भारत का पहला मुद्रा रुपया जो है वो मुद्रित हुआ था जिसका बजन 178 ग्रेन का था और या रुपया चांदी का था चट्था नम्र प्रस्ण है कि निम्निलिखित में किसके सासनकाल में मुगलो और मराठो के बीच द्वेंद प्रारंप हुआ तो औरंग जेविस का करेक्ट आंसर हो जाएगा और 1656 की बात है 1656 में साज जहां के सासनकाल में सर पर्थम एक मिनिट तो क्योता रहते कि 1656 में साज जहां के सासनकाल में सर पर्थम सिवाजी के नित्रित में मराठो ने मुगल छेतर पर आकर्वन किया मराठा ने मुगल पर लेकिन मराठ और मुगल के प्रत्यक्ष संघर्ष जो है वो औरंग जेव के सासनकाल में शुरू हुआ और 1665 में ही आपका पुर्वंदर की संधी जो है होती है सीवाजी की भीड़त मुगल से नापती जैसिंग से और आगे चल कर 1680 से 1707 इस भी तक जो है मुगलों के खिलाप मराठो का स्वतंत्र संगर्ष चलता रहा था इसलिए आंसर आपका डी करेक्ट हो गया साथ नमबर प्रस्ण है कि भारत में किस गवर्णर जनरल को अस्थानिय स्वसासन का पिता कहा जाता है तो लौड रीपन को कहा जाता है भारत में आदुनिक अस्थानिय स्वसासन को प्रारंब करने का स्रे रीपन को जाता है और रीपन को अस्थानिय स्वसासन का पिता कहा जाता है इनके समय में ही भारत संज 1881 में सरपर्थम नियमिल जनगना कराई गई थी और तब से लेकर जो अवतक है 10 बर्ष पर प्रतेक बर्ष जो है वो जनगना कराई जाती है ब्रिटिश समराज में अवद का बिले 1856 में हुआ था और लोड अलहाजी ने आउटरम की रिपोर्ट के अधार पर कुशासन का आरोप लगाकर अवद को ब्रिटिश समराज में मिला लिया था और उस समय अबद का नवाब कौन था वाजीद अलिशा था निमने लिखित में किस ने बंगाल के विभाजन के विरूद में हुए आंदलोनों का नेत्रित किया था तो सुरेंदर नाथ बनरजी ने ओप्सन नमबर A बंगाल विभाजन 1905 के विरूद में हुए प्रारंभिक आंदलोन का नेत्रित सुरेंदर नाथ बनरजी ने किया था और 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोसना की गई थी और 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में एतिहासिक बैटक में स्वधेसी अंदलोनों की घोसना की गई और 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन परभावी हुआ और इस दिन पूरे बंगाल में सोग दिवस के रूप में मनाया जाता है 16 अक्टूबर दियान रखिएगा चलिए 10 नमर प्रस्ण को देखते हैं किस बेगती ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट पिता काकर संबोधित किया था तो आंसर है इसका सुभाष चंद्र बोशनी चीए उप्सन C महात्मा गांधी को सबसे पहले शुभाष चंद्र बोश जी ने जो है वो महात्मा काकर पुकारा था राष्ट पिता भारत के मुक्ती के इस पवित्र युद में हमापका आशिरवाद और शुभ कामना चाहते हैं सत्य सोदक समाज की अस्थापना हुई थी तो सत्य सोदक समाज की अस्थापना कब होती है 1873 में होती है और इसके संस्थापक जोतीवा फुले थे कौन थे जोतीवा फुले थे ठीक है सुरेंदरनाथ बनर जी के द्वारा किसकी अस्थापना होती है तो सुरेंदरनाथ बनर जी के द्वारा सुरी मुझे लगा मैच करने वाला है सत्ते सोदक समाज की अस्थापना हुई थी तो 1773 में आपका ये बिल्कुल correct answer है जो की 1773 में आपको पता होगा कि ये जोतिवा फुले जो थे उनके द्वारा जोतिवा फुले के द्वारा 1873 में जो है वो 1773 समाज की अस्थापना हुई थी ठीक है अच्छा प्रातना समाज भी आपके लिए इंपोर्टेंट है जो अठारा सो सरसथ में हुआ था केसब चंद्रसेन और आत्मा रंग पांडू रंग और एमजी रनाडे के द्वारा हुआ था फिर आर्रे समाज 1875 में आरे समाज जो है ये स्वामी द्यान अन सरसथी के द्वारा और तत्त बोधनी सभा याद रखिएगा आठारा सो अन्चालिस में देविंद नाठ ठाकुर के द्वारा क्या गया था अटला देवी मस्जित का निर्मान की शाशक द्वारा किया गया था तो अटला देवी मस्जित का निर्मान जो किया गया था ये इबराहिम शा तुर्की के द्वारा इबराहिम सा तुर्की के द्वारा अटला देवी मंदिर का निर्मान 14-8 में किया गया था अटला देवी मस्जित का निर्मान कन्नोज की राजा विजय चंद्र द्वारा निर्मीत अटला देवी के मंदिर को तोर कर किया गया था अल्ला उदिन के शमय भूरा जसु की दर उपज का कितना भाग था तो एक बटा दो भाग अल्ला उदिन के शमय भूरा जसु की दर अना जुक पदन का एक बटा दो भाग था अल्ला उदिन ने खंस यानि की जो खंस का मतलब होता था लूट का धान सुल्तान का हिस्सा एक बटा चार भाग से बढ़ा कर तीन बटा चार भाग कर दिया था अगला है भारतिये संविधान अपने नागरिकों को डैस की समानता का वचन देता है तो भारतिये संविधान जो है वो प्रतिस्था और अवसर की समानता का वचन देता है अब सभी लोगों को प्रस्ताबना याद होगा प्रस्ताबना कहीं ये लाइन है ठीक है अगला है कि निमनलिखित में कौनसी समीती ने मुल करतबों को समीधान में शमलित करने का शुझाव दिया था तो स्वार्न सिंग समीती स्वार्न सिंग समीती करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वर्ने सिंग समीती की अस्थूती पर जो है वो 42 मा समीधान संसोदन अधिनियम 1976 के द्वारा भाग 4 का को अनुशेद 51 का को जो है जोर कर नागरिकों को 10 मुल करतवों का उलेक किया गया और ततप्रश्चा 86 में समीधान संसोदन अधिनियम 2002 के द्वारा एगारमा मुल करतव जोकी था आपका 6 से लेके 14 वर्स तक के उमरिके बीच अपने बच्चों को सिक्षा के अफसर उपलब्द कराना जोरा गया था 86 मा समीधान संसोदन 2002 के द्वारा तो टोटल 6 हो गया अनुसुचित जनजाती के संडक्षन के लिए एक छेत्र को अनुसुचित छेत्र के रूप में घोशना करने की सकती किसके पास होती है तो ये रास्टपती के पास होती है अनुसूचित जनजाती के संदक्षन के लिए एक छेत्र का अनुसूचित छेत्र के रूप में घोशना करने की जो सकती है वो भारतिये शंबिधान के अनुचित 244 का एक तथा पांचमी अनुसूचित के तहद रास्टपती को प्राप्थ और भारतिये समिधान का आर्टिकिल 244 का जो दो है ये आदिवासी छेत्र काउल लेकिया गया है और इसके प्रेशासन का प्रवधान छटी एनसुची में वर्नित है असम हो गया मेगाले तिरपुरा मिजोरम में आदिवासी छेत्रों से सम्बंदित है ग्राम सभा में निम्ण में से कौन सामिल होता है तो ग्राम सभा में जो शामिल होगा गाउं विशेश में रहने वाले शभी बेक्ती वो शभी बेक्ती जिनके नाम गाउं विशेश में पंचायत के लिए मदाता सुची में दर्ज हो गाउं विशेश के सभी वयस्क औप्सन नमबर D, करेक्ट आंसर है, नहीं, औप्सन नमबर B, बिलकुल करेक्ट आंसर होगा, वो वेक्ति जिनके नाम गाउं विसेस में पंचायत के लिए मदाता सुची में दर्ज हो, वो ग्राम सभाग में समलित होगा, है न, औप्सन नमबर B, अनुशे 243 का खो के ग्राम सभा में वो सभी वेक्ति जिनके नाम गाउं विसेस में पंचायत के लिए मदाता सुची में दर्ज है, वो सभी सामिल होते हैं, संबिधान का निम्निमे से कौन सा संसोधन केंद्र तथा राज्यों में मंत्री परसद के मंत्रियों की अधिक्तम संख्या शिमीत करता है तो वो हो जायेगा आपका उप्सण नमबर सी एक कानिवेवा संबिधान संसोधन नैंटि वोमा संबिधान संसोधन 2003 का है 2003 के दौरा केंद्री या राज्य की मंत्री अस्तर की आकार को निम्नि सदन के सदस्तों की संख्या 15% करने की वेवस्ता की गई और इसी संबिधान संसोधन में छोटे राज्यों को कम से कम 12 मंत्रियों की निवक्ति करने का आधिकार परदान किया गया ठीक है चलिए 19 नमर प्रस्ण देखते हैं निम्ड में कौन सा एक संबेधानिक संस्थान नहीं है तो निती आयोग आपका नहीं है यह योजना आयोग का स्थान लिया है इ क्योंकि हम पिछले वाले सारे वीडियो में आपको निती आयोग के सीयों के बारे में बताए है और अध्यक्ष आपको पता है कि प्रदान मंत्री होते हैं 1946 में निर्मित आंत्रिम सरकार में कारिपालिका परशद के उपसभापती थे वो कौनते जवाहर लाल नहरू थे निर्मित आंत्रिम सरकार में कारिपालिका परशद के उपसभापती जवाहर लाल नहरू थे भारतीय सम्बिदान के किस अनुछिद में केंद्रसासित प्रदेशों के लिए उच्छ न्याले का प्रभधान है 241, अनुछे 241 जो है, इसमें हो जाएगा option number C अनुछे 231 की अगर हम बात करते हैं तो इसमें 2 या 2 से अधिक राज्जों के लिए एक ही उचन्याले होगा ठीक है, 214 में देखते हैं तो इसमें दिया है कि राज्जों के लिए उचन्याले होगा लोगसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है तो लोगसभा के सभी सदस्टों के द्वारा जो है, वो लोगसभा के स्पीकर का चैन किया जाता है option number C निम्नलिकित में कौन से मामले उचन्याले और उच्चतम न्याले की अधिकारिता में आते हैं मूल अधिकारों का परिवर्तन मूल अधिकारों का परिवर्तन option number C जो है, संभीधान के भाग तीन में बढ़नित नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा का अनया नदिकार संभीधान द्वारा उच्चतम एबम उच्च न्याले को दिया गया है उच्चितम न्याले अनुछेद 32 के तहद मौली करिकारों की रक्षा करता है अगला है स्वर्ण तिर्भूज यानि गोल्डन ट्रेंगल एक विशिस्ट छेतर है जो मादक द्रवों की तसकरी के लिए प्रशिद है निम्ण में से कौन देश इस तिर्भूज का भाग नहीं है कंबोडिया इसका भाग नहीं होगा स्वर्ण तिर्भूज एक विशिस्ट छेतर है जो मादक द्रवों के तसकरी के लिए विश्विख्यात है इसमें थाइलेंड सामिल है लाओस देश समू है और मैनमार है कंबोडिया नहीं है आगे देखते हैं अंतरास्टिय प्रवासी दिवस मनाया जाता है तो अंतरास्टिय प्रवासी दिवस की बात करेंगे तो वो आपका 9 जनबरी को अंतर रास्टिये परवासी दिवस मनाया जाता है 18 दिसंबर को कब 18 दिसंबर को और भारतिये परवासी दिवस मनाया जाता है 9 जनबरी को तो भारतिये परवासी दिवस याद रखियेगा 9 जनबरी को और अंतर रास्टिये याद रखियेगा 18 दिसंबर को ठीक है? 24 जनबरी को क्या होता है? तो रास्टिये बाइलिका दिवस मनाते हैं 24 जनबरी को लोशुंग तेवहार कहां का लोग प्रिये है? लोशुंग मैं ट्रिक से भी बताई थी शुंग मतलब शिक्का और शिक्किम से हो जाएगा ठीक है? और लोशांग रहता तो याद रखते लद्दाग से है ना? भूतिया एवं लेपचा जन जाती दोरा या तेवहार फसलों की कटाई के जसन के रूप में मनाया जाता है कौन-कौन भूतिया एवं लेपचा? योनेक्स कप किस खिल से संबन्दित है? योनेक्सक कप जो है दोस्तो बैडमिन्टन से संबन्दित है सूरज ताल जील किस राज में एस्थित है तो सूरज ताल जील जो है वो हिमाचल परदेश में है सूरज ताल के अलाबा याद रखिएगा रेनुका हो गया, नाको जील हो गया ये सभी आपका हिमाचल परदेश का जील है इको सिस्टम की सही परिभासा क्या है तो ecosystem का क्या मतलब होता है कि परिष्टितिक तंत्र की संकल्पना सबसे पहले आपको पता होगा कि किस ने दिया था तो AC टांसले के द्वारा 1935 में दिया गया था और इसका मतलब होता है कि किसी छेतर के सभी जीवधारी तथा बातावरन में उपस्तित और जैबिक घटक सयुक्त रूप से परितंत्र का निर्मान करते हैं यानि परितंत्र मतलब ecosystem का निर्मान करते हैं तो इसमें आपका आंसर जो हो जाएगा वो जीव समुंदाए और उसक भारत में पारिसिदिक संतुलन बनाये रखने के लिए वन्चेतर होने चाहिए एपिफाइट्स पौधे बहुत अधिक विक्सित होने वाले पौधे हैं जो अन्य पौधे पर निर्वर रहते हैं क्यों तो एपिफाइट्स पौधे की बात करें तो ये यांत्रिक मदद हे एपिफाइट्स पौधे वो पौधे होते हैं जो आस्रे के लिए अन्य विर्च्छों पर निर्वर होते हैं लेकिन पोषक तत्तों के लिए इस पर निर्वर नहीं होते हैं ये पौधे बरसा, जल, बायू, अन्य शुरोतों से अपना पोषक पदार्थ प्राप्त करते हैं निमनलिकित में कौन सुम्मेलित नहीं है जैम मंडल आरक्षी छेत और अस्थापना बर सिमली पाल का स्थापना 1994 में हुआ था उडीशा में कहां पे उडीशा में याद रखे जो लिखा गया उडीशा में एक मिट गलत लिखा जा रहा है उडिशा याद रखेगा ठीक है एंड कंचन जंगा कास्थापना होता है 2000 में 2002 में नहीं 2000 में होता है जो कि शिक्की में है कहां पे शिक्की में हो जाएगा यह आपका गलत है नेक्स्ट है नोक्रेक नोक्रेक कास्थापना 1988 में मेगाले में होता है मेगाले में नेक्स्ट है पन्ना 2011 में MP में होता है मद्ध प्रदेश में तो बागी सभी सही है option B को छोड़के छेतरिये भासा में निर्ने प्रकासित करने वाला पहला हाई कोट कौन सा है तो केरल हाई कोट है जो की छेतरिये केरल हाई कोट भारत का पहला हाई कोट बना जो अपने निर्ने को वहाँ के छेतरिये भासा में प्रकासित करेगा हाई कोट की कारवाही को लाई प्रसारन करने वाला पहला हाई कोट पूछे तो वो गुजरात है लाई प्रसारन करने वाला लाई परसारन करने वाला गुजरात है और छेतरीय भासा में निने प्रकासित करने वाला केरल है बात पे ध्यान दिजेगा किस राज सरकार द्वारा श्वांस एप जारी किया गया है तो स्वांस एप को तमिलांडू राज सरकार ने जारी किया है और ये जो है राज्य के स्वक्षता करमचारियों और उनके परिवार के सदस्सों हे तू कल्यान हे तू इस एप को जारी किया गया है 35 नमर प्रस्ट है कि हाली में शंगम नौशेना अव्यास का आयोजन भारत ने किस देश के साथ किया है शंगम नौशेना अव्यास ये अमेरिका के साथ हूँ सात्मा शंगम युद अव्यास भारत और अमेरिका के मद दिशंबर 2022 में दिसंबर 2022 में गुवा में संपन हुआ, कहां पे गुवा में, संसकरन सात्मा था, गुवा में आयोजित किया गया, है ना भारत और अमिर्का के बीज नेक्स्ट है, अंतरास्टिय स्रम संगठन, यानि ILO में सामिल होने वाला 187 देश कौन सा है, तो टॉंगा है, टॉंगा जो है, अंतरास्टिय स्रम संगठन की अस्थापना कव होती है, याद रखिएगा, जब आपका जालिया वाला बाग हत्याकांड होता है, 1919 में, और इसका मुख्याल है कहां पे है, जेनेवा में है, इसका हेड़कॉार्टर जेनेवा में है, इसमें सामिल होने वाला 187 देश बना है, टॉंगा जिसकी राजधानी नूको अलोपा है, विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 जिसका आयोजन फीजी में किया गया, इसमें भारत की तरफ से किसने किसने प्रतेनिधित किया था, एस जेसंकर ने, किसने एस जेसंकर जो की हमारे भारत के विदेश मंतरी है, वो बारहमा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन 2023 फरवरी में फीजी में किये, और इस भारत के तरफ से प्रतेनिधित भारत के विदेश मंतरी एस जेसंकर ने किया 12 सरकार ने भुकंप प्रोभावित देश तुर्की तथा सीरिया की मदद के लिए कौन सा ओपरेशन चलाया है तो ओपरेशन दोस्त चलाया गया है फरवरी 2023 में तुर्की और सीरिया में आये भुकंप में लगभव 50,000 से अधिक लोगों की जान चली गई थी जिसके बचाव के सहता के लिए इंडियारेफ की टीम तुर्की और सीरिया भेजा गया और इसने ओपरेशन दोस्त को चलाया ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में कौन सा देश प्रता मस्थान पर है तो अमेरिका प्रताम अस्थान पे है अमेरिका प्रताम अस्थान पे है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में और जब की भारत का अस्थान फोर्थ है चली आगे देखते हैं चालीस नंबर वित्वर्थ 2023 के दोरान देश का जीडीपी विकास्थार कितना है बहुत इंपोर्टेंट प्रस्थन है चो से लेके 6.8 प्रसेंट तक है भारत का जीडीपी रहने का अनुमान 2023 में दूद उत्पादन में भारत का अस्थान विश्व में कौन सा है पहला अस्थान है बैस्विक दूद उत्पादन में भारत का अस्थान विश्व में पहला है भारत विश्व में कूल दूद उत्पादन का लगभग 25% योगदान करता है अर्जुन पुरसकार 2022 से सम्मानित सूश्री अंसु का शंबंद किस खेल से है तो अंशु का संबंद हो जाएगा कुस्ती से किस से कुस्ती से हो जाएगा और ये जो है 2022 में कुल 25 खिलारियों को उनको खेल में विशिस्ट योगदान है तो अर्जुन अवार्ट से सम्मानित क लारियों को जिसमें की अंसु का संबंध कुस्ति से हैं ग्रैमी पुरसकार 2023 हेतु किसे अलवम आफ दा इयर चुना गया है है हैरी हाउस को किसे हैरी आउस को हैरी आउस है हाली में 65 ग्रैमी अवार्ड की घोसना की गई थी जिसमें की अलवम आफ दा इयर हैरी आउस को दिया गया, Song था Song of the Year का आवार Just Like That को दिया गया, Song of the Year Just Like That को दिया गया, प्रसिद पुस्तक Victory City के लेखक है, तो Victory City की पुस्तक के लेखक सलमान रूस्ती है, कौन है सलमान रूस्ती, ठीक है, अगला देखते हैं, अच्छा थोड़ा सा इनके सलमान रूस्ती की और भी पुस्तक को य याद रखिएगा, एक है आपका Midnight Children, जो की 2023 में ही प्रकासित किया गया है, Midnight Children, याद रखिएगा Midnight Children, उसके बाद सेम है, सेम, और एक है The Satinic Verses, विश्व कैंसर दिवस 2023 का थीम था, तो 2023 में कैंसर दिवस का थीम था, Close the Care Gap, Option No.B, Close the Care Gap, चार फरवरी को हम लोग कैंसर दिवस मनाते हैं, और थीम था इस बार का Close the Care Gap, चलिए 46 नमर प्रसंद देखेंगे कि Statue of Knowledge को अस्थापित किया गया, तो Statue of Knowledge को अस्थापित किया गया था, लातूर महराष्ट में, कहां पे लातूर भी याद रखिएगा, लातूर महराष्ट में अस्थापित किया गया और ये डॉक्टर वीम राव अंबेदकर की प्रतीमा है, लगभग 70 फुट उची है, जनवरी 2023 में आये रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत का सबसे प्रदुसित सहर कौन सा है, तो नई दिल्ली सबसे प्रदुसित है, नीजी एजेंसी द्वारा जो रिपोर्ट जारी निम्लिकित प्रस्णों का कौन सा सही सुम्मेलित नहीं है, एक तरफ राज्य दूसरे तरफ राजपाल है, तो अरुनाचल परदेश के राजपाल की बात करेंगे, अरुनाचल परदेश के राजपाल को केरी परनायग उसके बाद है मेगाले का फागु चोहन जो की पहले बिहार के थे जारगंड का सीपी राधा कृष्णनर महराष्ट का गनेसलाल तो इसमें महराष्ट जो आपका दिक्कार आए कि सुमेलित नहीं है तो महराष्ट का गनेसलाल सुमेलित नहीं है महराष्ट के नए राजपाल बने है रमेश बैस, और बिहार के नए राजपाल कौन बने है, राजंदर वी अरलेकर बने है, राजंदर वी अरलेकर हाली में तूलसी दास बलराम का निधन हो गया इनका संबंद किस छेत्र से था तूलसी दास बलराम खेल से संबंदी थे खेल से फुटबॉलर थे ये उसके इन्हें अरजुनावाड भी दिया जा चुका था भारतिये प्रती असपर्धा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने तो भारतिये प्रती असपर्धा आयोग के नए अध्यक्ष संगिता बर्मा बने हैं अच्छा इसकी अस्थापन भारतिय परती असपरदा आयोक का अस्थापना दोहजार तीन में हुआ था, इसमें कुल सात सदस होते हैं, अध्यक्ष लगा के ठीक है. अंतरास्टिये धर्मधम सम्मेलन का उधगाटन कहां किया गया तो भोपाल में किया गया अंतरास्टिये धर्मधम सम्मेलन का आयोजन राश्टपती द्रोपती मुर्मु ने साथ में धर्मधम सम्मेलन का उधगाटन भोपाल में किया और ये तीन दिवस ये सम्मेलन है जिसमें लगभग 15 से अधिक देश सामिल होंगे 52 है कि हाली में दयानन सरस्ति की कौन सी जैनती मनाई गई तो दयानन सरस्ति की दो सौमा जैनती मनाया गया था दो सौमा और प्रधान उमेंत्री नरेंदर मोधी स्वामी द्यानन सरस्ती के दोस्वमे जनम दिवस के जैनती के अफसर पर उन्होंने मतलब इसका सुभारंब किया था और इन द्यानन सरस्ती के द्वारा 1875 में आरे समाज की अस्थापना भी की गई थी जो कि हम पीछे भी पर चुके ह हाली में किसके द्वारा दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म उद्घाटन हुबली में किया गया है तो हुबली में जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बना है लंबा प्लेटफॉर्म बना है इसका उद्घाटन किया गया है किसके द्वारा तो नरेंदर मोधी जी के दोरा नेपाल के नए राष्ट पती कौन बने तो नेपाल के नए राष्ट पती राम चंदर पंडॉल बने हैं और इन्होंने अपने प्रतिद्वेंदी सुभास चंदर नेव वांग को हराया है और विद्या देवी भंडार के अस्थान लेंगे किसका अस्थान लेंगे ययो सांग उत्सम मनिपूर में, कहां पे मनिपूर में मनाया गया है और पांच दिनों तक या उत्सम होली के दिनों में पांच दिनों तक चलती है। बंदे भारत ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला ड्राइबर कौन बनी तो वो बनी है इसका नाम है सुरेखा यादव जो है वो बंदे भारत ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला ड्राइबर सुरेखा यादव बनी है और इन्हों ने जो है वो सोलापूर से मुंबई तक ट्रेन चलाई और सुरेखा याद अभी देश की पहली महिला ट्रेन डाइवर बनी है ठीक है आगे देखते हैं रवी फसल बोई जाती है तो रवी फसल जो है वो अक्टूवर से नौमबर तक बोई जाती है अक्टूवर से नौमबर तक और मार्च अप्रिल में काटी जाती है वहीं खरी फसल जो है इसकी बोई जुन जुलाई में होती है और स्प्टेम्बर अक्टूवर में काट ली जाती है रवी फसल में गेहूं चना जो सरसो ये सभी आ जाता है जूट उत्पादन में अग्रमनी राज है तो जूट उत्पादन में अग्रमनी राज बात करेंगे तो पश्चिम मंगाल हो जाएगा कौन पस्चिम मंगार और यह जो है लिग्यू मेनेसी कुल का पौधा होता है और यह कपास के बाद दूसरी सरबधिक रेसे वाली फसल होती है कौन जूट किस भारती ये राज की अधिक्तम सीमा मैनमार से लगती है तो यह है अरुनाचल परदेश अरुनाचल परदेश पुर्वोत्तर के चार राज मैनमार के साथ सीमा साधा करती है जिसमें सबसे लंबी सीमा और नाचल परदेश के साथ है 520 किलो मीटर भारत के उत्री मैदानों में सीत रितु में वर्सा होती है किसके कारण होती है पस्चमी विशोव के कारण होती है भारत के उत्री मैदानों में सीत रितु में वर्सा पस्चमी विशोव के कारण होती है और यह वर्सा रवी फसल के उत्पादन में सहायक होती है अगला है कि कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है तो कॉफी पोर्ट के नाम से सिंटोस को जाना जाता है विश्व का सरवधिक कॉफी उत्पादन ब्राजील करता है और सिंटोस ब्राजील का एक कॉफी बंदरगा है यहां से कॉफी का सर्वधिक निर्यात किया जाता है इसलिए कॉफी पोर्ट के नाम से इसे जाना जाता है नन्दा देवी चोटी किस हिमाले का भाग है तो आपसन नमबर क्या हो जाएगा इसका सी अंसर करेक्ट हो जाएगा दूइपों का समू लक्षु दूइप ये पता है कि प्रवाल निर्मित दूइप है लक्षु दूइप जह है वो प्रवाल द्वारा निर्मित है और ये लक्षु दूइप अरब सागर में इस्थीत है और ये प्रवाल द्वारा निर्मित है लक्षु दूइप 36 छोटे तो दूद गंगा जो सहायक नदी है चिनाव की किसकी चिनाव की सहायक नदी है दूद गंगा ये जम्मू और कस्मीर में परवाहित होती है जबकि किसन गंगा जेलम की सहायक नदी है उसके बाद राम गंगा गंगा की सहायक नदी है भार का SI मातरक है तो भार का SI मातरक देख द्रवमान का किलोग्राम होता है, समय का सेकेंड होता है, बिद्दुधारा का एंपियर, ताप का केलवीन, पदार्थी मातरा का मोल, जोती तिवता का केंडेला होता है, ठीक है चलिए आगे देखते हैं, निमने लिखित में कौन सा यंत्र समुद्र के अस्तर से उपर की बस् है, तासे पानी में डूवी हुई बस्तियों को हम उपर से उसकी द्रिस को देख सकते हैं, अर्साट नमर प्रस्ण कहेंगे, अर्साट नमर अच्छा एक चीज़ देख लीजी, ऑप्सन को थ्रसा देख लेते हैं, बहु जरूरी होता है, पाइरोमीटर क्या है, हवा का बेग है, आगे है, यदि कार का मान धनातमक तो जिस निकाई पर कार हो रहा है, क्या प्रभाप परेगा, उसकी उर्जा में ब्रदी हो जाएगी, ऑप्सन नमर डी, उर्जा एक ऐसा कारक है, जो कार्ज करने के लिए आवसक होता है, जिस कारण से किसी बस्तू में का करते हैं, उर्जा करते हैं, और यदि कर्ज करने का मान धनातमक हो, तो निकाई पर हो रहे कार उर्जा में ब्रदी होती है, यदि दो कनों के बीच की दूरी बढ़ जाती है, तो इनके बीच गुर्तवा कर्शन बल पर क्या प्रभाप परेगा, तो दो कन के बीच अगर अगला है निम्नमे से क्या तरंग की विसेस्ता नहीं है तो माध्यम जो है वो तरंग की विसेस्ता नहीं है तरंग की विसेस्ता माध्यम नहीं जबकि तरंग धैर आयाम आबिर्ती तरंग की विसेस्ता है तो याद रखिएगा आयाम, तरंगदर और आबिर्ती ये सभी तरंग की बिसेस्ता है निमलिकित में कौन सा बिकल्प रासाइनिक परिवर्तन है दूद का दही में परिवर्तन होना रासाइनिक परिवर्तन है क्योंकि फिर से आप दूद से दही बना सकते हैं लेकिन दही से वापस आप दूद नहीं बना सकते हैं सुस्क वर्फ का सब्लीमेशन सही ये आपका नहीं होगा रेत का पानी में घुलना चीनी का पानी में घुलना ये सब जो है आपका नहीं होगा क्योंकि दूद का दही में परिवर्तन होना रासाइनी परिवर्तन है जबकि अनिस से सभी आपका बहुत तिक परिवर्तन है निमने लिखित में कि इसने परमानू की अभी भाजिता के बारे में बताया तो इसका आंसर आप देखेंगे तो हो जाएगा डाल्टन ने बताया था परमानू की अभी भाजिता के बारे में सबसे पहले डाल्टन ने बताया था निमने लिखित में कौन सा समान तापमान पर द्रव अवस्था में होता है गैलियम होता है, क्या होता है गैलियम, गैलियम एक धातू है इसको हम GA से लिखते हैं और ये प्रकिर्टी में मुलायम और चांदी जैसे सफेध होती है और ये समाने टेम्परेचर में तरल अवस्था में होता है निर्मिलिक्षित में कौन सा किसी धातू का एलेक्ट्रोनिक बिन्यास नहीं है तो इसका हो जाएगा दो और चो दो और चो एलेक्ट्रोनिक बिन्यास की बात करेंगे तो ऑक्सीजन का दो और चो गैस का हो जाएगा दो एक की बात करेंगे तो ये लिखियम धातू हो जाएग तो परमानू करमांग को माना जाता है, किसी परमानू के नाभिक में उपस्तित प्रोटोन की संख्या को उस तत्यु के परमानू करमांग कहते हैं और परमानू करमांग को तत्यु के भार की तुलना में एक मूल विसेस्ता माना जाता है, आक्सीकरन प्रतीकिरियाओं में निम यदि किसी लवन का pH मानशुन हो तो वो डैस का लवन होता है तो वो जो हो जाएगा आपका ससक्त acid और कमजोर बेस हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है कि जलिये विलियन में किसी अमलिया च्छार में क्या परिवर्तन होता है तो छार जल में OH माइनस आयन निर्मित करते हैं क्या करते हैं छार जल में OH माइनस आयन परदान करते हैं option number A बिल्कुल correct answer हो जाएगा उस निस्क्रिया गैस का क्या नाम है जिसे आदुनिक आवर्शाड़नी के पहले आवर्त में रखा गया है तो वो है आपका helium helium निस्क्रिया गैस helium है इसको जो है वो आदुनिक आवर्शाड़नी में पहले आवर्त में रखा गया है ठीक है और आदुनिक आवर्शाड़नी में सुन्नि समूं के छो निस्क्रिया गैस है helium है neon, argon, krypton, genon, redon है और धातुओं का ब्यापापक उपयोग निम्न में से किसमे होता है तो खाद में होता है और धातुओं का ब्यापक उपयोग उर्वरकों में पौधों के बेहतर विर्धी के लिए खाद के रूप में किया जाता है कास्टिक सोडा का रासाइनिक नाम है तो कास्टिक सोडा का रासाइनिक नाम सोडियम हाइड्रो ऑक्साइड है, क्या है सोडियम हाइड्रो ऑक्साइड, सोडियम कार्बोनेट को वासिंग सोडा बोलते हैं, और सोडियम कोलराइड को सधारा नमक बोलते हैं, सोडियम थायो सलफेट को फोटोग्राफी में पडियो पानी की कमी के कारण कोशिका के सकुचित होकर कोशिका भित्ती से अलग होने की प्रक्रिया को प्लाज मोलेसिस यानि जीवद्रव कुंजन करते हैं हमारे सरीर में वसा संचायक उत्तक कौन सा है तो हमारे सरीर में वसा संचायक उत्तक जो होगा एडी पोज उत्तक होगा कौन होगा एडी पोज उत्तक हो जाएगा वसा उत्तक दो परकार का होता है एक तो आपका aeriolar होता है और दूसरा एडी पोज उत्तक होता है अस्थाई उत्तकों के निर्मान के लिए एक अस्थाई सरचना आकार और क्रिया अपनाने की प्रिक्रिया को क्या कहा जाता है उसे विवेधन कहते हैं पादपों में सबसे प्रचूर मात्रा में उपस्थित तत्व है तो पादपों में प्रचूर मात्रा में उपस्थित तत्व आपका क्या हो जाएगा कारबन हो जाएगा अगला है निम्निलिकित में किसने सजी बस्तुओं में लक्षनों की अनुवानसिक के सिधान्त के प्रतिपादन में योगदान किया तो दोस्तो इसका आंसर ग्रेगर मेंडल हो जाएगा ग्रेगर जौन मेंडल जो था ये इनके द्वारा हो जाएगा सजी बस्तूओं में लक्षनों की अन्वांसिक के सिधानतों के प्रतिपादन का युगदान किया था अगला प्रस्ण आते हैं question number 89 जोक निमने लिखित में से किस संग से संबंदित है तो जोक आपका एनेलीडा संग का है जोक एनेलीडा संग का निमने लिखित में किस में होमोडोंट दांत पाए जाते हैं होमोडोंट दांत जो है वो मचली में पाए जाते हैं मचली में होमोडोंट तथा एक्रोडोंट जो समानाकार के होते हैं दांत पाए जाते हैं कि अस्तंधारी में दांत जो होता है वो थीकोडांट होता है हेट्रोडांट ज्यादा तर डाइफिश्टोडांट होता है ज्यादा तर क्या होता है डाइफियोडांट होता है ज्यादा तर मनुस्यों के पाचन तंत्र में उत्सरजित अमल कौन सा होता है तो वो हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अमल हाइड्रोक्लोरिक अमल जो है ये मनुस्य का पाचन तंत्र अहार नाल एबम इसमें जुरी क्रंथियों का तंत्र होता है इसमें हाइड्रोक्लोरिक अमल जो है उत्सरजित होता है ठीक है मनुस्य के पाचन तंत्र से निमलिकित में कौन सा रोग विसा नहीं है तापेदिक जीवानु जनित रोग है तापेदिक के अलाबा चेचक, इन्फुलूंजा, खसरा, पोलियो, एड्स, रेबीज, डेंगू ये सभी विसानु जनित रोग है उनिस्सा उन्चास में भारा सरकार द्वारा निक्त रास्टिया आई समीती का अध्यक्ष निमनलिखित में कौन था? तो अगला देखते हैं नेशनल एकेडमिक ओफ एग्रिकल्चर रिसर्च मैनेजमेंट इस्थित है तो नार्म जिसको बोलते हैं नेशनल एकेडमिक ओफ एग्रिकल्चर रिसर्च मैनेजमेंट आपका हैद्राबाद में इस्थित है कहाँ पे हैद्राबाद में निम्नेलिकित कीमत सुचकांक में केंद्र सरकार के करमचारियों की मजदूरी में छती पूर्थी हेतु किसका परियोग किया जाता है तो इसमें अध्योगी कर्मियों के लिए उपभोगता कीमत सुचकांग का परियोग किया जाता है चलिए अगला देखते हैं 96 नमबर प्रस्न आप देखें यहाँ पर मैथ और रिजनिंग का प्रस्न आप लोग तो बना ही लीजेगा आंसर बता देते हैं यदि 49 और 156 के बीच मद अनुपातिक X है 24 और 36 का तिरतिय समा अनुपातिक Y है तो 6X का रेशियो 13Y का मान क्या होगा तो आपको मद अनुपात निकालना होगा तो सबसे पहले 39 156 का रूट स्कॉयर कीजिएगा रूट निकालिये का मल्टिप्लाई करके तो आंसर साथ आपका 78 आ जाएगा फिर तिरतिय और पात X का वैलू तो आपका हो गया फिर तिरतिय और पात Y का निकालियेगा 36S2 by 24 करके ठीक है आपका निकल के आंसर जो आएगा टू रेशियो 3 आएगा विश्रामों को छोड़कर एक बस की गती 64 किलोमीटर प्रती घंटा है और विश्राम सहित बस की गती 48 किलोमीटर घंटा है प्रते एक घंटे में बस कितने शमयव विश्राम के लिए रुकती है तो दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा 15 मिनेट कितना हो जाएगा 15 मिनिट यदि यहाँ इसका value आपको find करना है कर लिजेगा answer इसका D हो जाएगा और 99 नमबर है तीन साज़िदारी partner सी बला question है बना लिजेगा इसका answer आपका हो जाएगा option number A and last question है आपका चुनाव से संबंदित question है और इसका answer आपका 18 सो हो जाएगा ठीक है तो यह practice set का हम यहीं पे end करते हैं उमीद करते हैं कि set आपको पसंद आया होगा discussion नहीं चाहिए तो comment कर दीजिएगा कि सिर्फ answer बता जीजिए तो video और छोटा हो जाएगा तो चलिए मिलते हैं next video में और PDF आपको टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा answer हम नहीं दे पाएंगे क्योंकि answer में पुरा explanation है अलग से answer नहीं है इसका तो PDF बहुत लंबा जाएगा बहुत जादा MBV खर्च होगा इसलिए आप लोग PDF हो जागा question बना लीजिएगा answer वीडियो से मिला लीजिएगा और ये set आपको कैसा लगा sit regular रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए आप लोग comment करके जरूर बताईएगा वीडियो को जादा से जादा सेर कर दीजिएगा और चैनल को जो लोग subscribe अभी तक प्लीज नहीं किये हैं प्लीज subscribe कर ले मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ अब अबता के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत